नमस्कार, आप देख रहे हैं News4nation और मैं हूं आपके साथ शिप्रा झा। अगस्त महीने का पहला सप्ताह केंद्र की नरेंद्र मोदी सरकार के लिए ऐतिहासिक होने वाला है, जहां एक तरफ भगवान श्री राम के राम मंदिर के का भूमि पूजन कार्यक्रम 5 अगस्त को होना है, तो वहीं दूसरी तरफ आर्टिकल 370 का एक साल पूरा हो जाएगा। साथ ही साथ तीन तलाक के भी सालगिरह मनाए जाएंगे। ऐसे में अब केंद्र की मोदी सरकार की तरफ से इस पूरे सप्ताह को जश्न के तौर पर मनाने का, की तैयारी जो है वो की जा रही है। साथ ही साथ ये भी बताया जा रहा है कि 31 जुलाई को अब तीन तलाक कानून के तौर पर, एक प्रतीक के तौर पर मनाया जाएगा, जिसका नाम मुस्लिम महिला अधिकार दिवस रखा जाएगा। अब 31 जुलाई को अल्पसंख्यक मंत्रालय की ओर से इस दिन तो को मुस्लिम महिला अधिकार दिवस के रूप में मनाया जा रहा है। सरकार का दावा है कि पिछले एक साल में तीन तलाक के मामलों में 70% तक की गिरावट आई है। पिछले साल 1 अगस्त की तारीख को तीन तलाक बिल लाया गया और तीन तलाक को गैर कानूनी करार दे दिया गया। इस साल 1 अगस्त को ईद है, इसलिए सरकार और भाजपा की ओर से एक दिन पहले ही जश्न मनाया जा रहा है। सरकार द्वारा जो एक्ट पास किया गया था उसके मुताबिक कोई भी मुस्लिम व्यक्ति अपनी पत्नी को बोलकर या लिखकर या किसी अन्य माध्यम से तीन तलाक नहीं दे सकता है। शुक्रवार को कानून मंत्री रविशंकर प्रसाद, महिला एवं बाल विकास मंत्री स्मृति ईरानी, अल्पसंख्यक मंत्री मुख्तार अब्बास नकवी एक वीडियो कॉन्फ्रेंसिंग को संबोधित करेंगे, जिनमें तीन तलाक के बिल पर बात की जाएगी और बताया जाएगा कि किस तरह इस कानून से मुस्लिम महिलाओं को लाभ मिला है। इस दौरान देश के अलग-अलग हिस्सों में महिलाएं इस कॉन्फ्रेंस में हिस्सा भी लेंगी। इसके अलावा भारतीय जनता पार्टी अपने स्तर पर सोशल मीडिया पर कैंपेन चलाएगी, जिसे हैशटैग thanks Modi भाईजान नाम दिया गया है। इस कैंपेन के तहत मुस्लिम महिलाएं तीन तलाक बिल के बारे में अपनी बातें सोशल मीडिया पर रखेंगी। कानून मंत्री रविशंकर प्रसाद ने ट्वीट कर लिखा कि एक साल पहले मोदी सरकार ने एक ऐसी प्रथा को खत्म किया जिसने महिलाओं पर अत्याचार किया। बीजेपी की ओर से इसके साथ ही 28 जुलाई से लेकर 3 अगस्त तक महिला मोर्चा और अल्पसंख्यक मोर्चा के कई कार्यक्रम आयोजित किए जा रहे हैं, जिनमें 100 महिला मुस्लिम बुद्धिजीवियों से भी संपर्क साधा जा रहा है। इस दौरान प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी, गृह मंत्री अमित शाह के भाषणों का प्रचार किया जा रहा है। सरकार की ओर से जो आंकड़े साझा किए गए उनके मुताबिक पिछले एक साल में तीन तलाक के मामलों में ऐतिहासिक गिरावट आई। यूपी में जहां औसतन हर साल 1864 मामले आते थे, वहीं पिछले एक साल में सिर्फ 281 मामले दर्ज किए गए हैं। यूपी के अलावा भी अन्य कई राज्यों में भी गिरावट देखने को मिली है।